आप सभी का स्वागत आप सब्सक्राइब विज्डम नर्सिंग लासे किस ओनलाइन प्लेटफोर्म के उपर और और मॉर्निंग के सुबह छे बज़ चुके हैं और आज का हमारा जो मॉर्निंग डोज है वो क्या रहने वाला है एक प्यारा सा टॉपिक हम डेली मॉर्निंग मे सुबह 6 बज़े प्यारी प्यारा टॉपिक्स को 5 मिनट में कंपलीट करते हैं और एक कुछ नही नहीं चीज़े हम पढ़ते हैं नए नए रोज नए कॉंसेप्ट जो है वो हम किलियर करते हैं आज का हमारा कॉंसेप्ट है वो है आपका VVM आपने नाम सुना होगा VVM के ब करते हैं आपका वैक्सीन वाइल वैक्सीन वाइल मॉनिटर जो है वो इसे हम कहते हैं ठीक है VVM की फुल फॉर्म क्या होती है वैक्सीन वाइल मॉनिटर आपकी होती है यह आपको याद रखना है ठीक है आचा VVM को हम यूज कहां करते हैं तो याद रखेगा VVM को आपका use किया जाता है VVM को जो है वो use किया जाता है आपका क्या चीज़ maintain करने में Sir maintain करते है इसे हम maintain cold chain cold chain को यह करती है आपकी maintain करती है यह आपको याद रखना है ठीक है आचा याद रखीगा यह maintain कैसे करती है Sir temperature का regulation करती है किसका regulation करती है temperature regulation का ये work करती है आपका temperature के बारे में जो है वो हमें बताती है तो VVM मतलब vaccine while monitoring हम कहते हैं इसका usage आपका क्या दाता है maintain the call chain और याद रखेगा ये temperature को क्या करती है regulate करने का काम करती है important question आपका पूछा आता है कि जो VVM है आपका VVM को जो है आपका first time VVM को जो है वो first time use किस ने किया था तो use by Unisafe याद रखेगा VVM को सबसे पहले जो है वो Unisafe ने use किया था और कब use किया था तो आपको याद अखना है in 1996 के अंदर और किसके लिए OPV के लिए तो question पूछा जाए कि VVM को सबसे पहले किसने use किया Unisafe ने किसके लिए use किया OPV के लिए कब किया 1996 में तो VVM Vaxil Mind Monitoring जो हमारी होती है अगर हम उसकी बात करें तो सबसे पहले ये Unisafe के दोरा use की थी और कब गई थी 1996 के अंदर इसको सबसे पहले use किया था और कौन सी vaccine के लिए OPV oral polio vaccine के लिए जो है वो इसे use किया गया था ये आपको याद रखना है ठीक है फिर आपको याद रखना है कि सर ये जो है आपकी start कब हुई थी किसके अंदर ये start हुई थी आपकी 2 IP universal immunization program में जो है ये start हुई थी आपकी वो हुई थी 1997 के अंदर तो याद रखेगा कि ये जो है आपकी universal immunization program में 1907 में में start हुई थी जबकि उससे पहले UNISAFE ने जो है इसका use कर लिया था ठीक है प्रोग्राम universal immunization program में तो ये बाद में आई थी उससे पहले UNISAFE ने जो है इसे काम में ले लिया था ठीक है अब देखिएगा इसके अंदर क्या होता है एक चीज में बता देता हूँ देखो ये आपकी जो है वो एक while होती है ये क्या है आपकी एक while है ठीक है इस while की अगर हम बात करते है तो इस पे एक तो क्या होता है आपका एक तो होता है यहाँ पे square सिर्फ का chip होता है ठीक है और इसके अंदर एक क्या होता है सर्कल पाया जाता है एक क्या पाया जाता है आपका circle जो है पाया जाता है यह जो square आपका होता है इसका color कैसा होता है blue यह जो square हमारा होता है क्या होता है आपका square जो होता है उसका color जो है व आपका होता है, इस circle का color कैसा होता है, इस white color होता है, कैसा color होता है, white color जो है, वो हमें देखने को मिलता है, तो याद रखेगा कि इस square की हम बात करें तो blue color होता है, और circle की अगर हम बात करते हैं, तो कैसा color होता है, आपका white color हमें देखने को मिलता है, ठीक है, अब मैं यहाँ तीन डाइग्राम बना रहा हूं आपको ठीक है याद रखेगा कहां पे हम यूज करेंगे कहां पे हम यूज नहीं करेंगे ये देखेगा पहला ये दूसरा और ये तीसरा ठीक है याद रखेगा अगर आपका जो है आउटर जो है जो स्क्वाइर है वो पूरा ब्ल्यू है औ को हम use नहीं करते हैं तो do not use इसे हम use नहीं करते हैं और मालो दोनों ही equal हो जाते हैं तो याद रखेगा ये हमारा c criteria इसे भी हम use नहीं करते हैं तो do not use तो याद रखेगा कि अगर हमारा square जो है blue है और circle आपका white है तो हम इसे use कर सकते हैं अगर अगर हमारा circle जो है वो आपका क्या हो चुका है blue और बाकी white तो हम इसे use नहीं करते हो दोनों equal हो जाते हैं तो भी हम इसे use नहीं कर सकते तो याद रखेगा आपको एक चीज याद रखनी है यहाँ पर मैं याद रख देता हूं कि usable condition कौन सी है usable condition है आपकी कि अगर हमारा inner circle जो होता है वो inner circle अगर light है तो हम उसे use कर सकते हैं और अगर हमारा outer circle जो है dark है तो हम इस conditions में क्या कर सकते हैं यूज कर सकते हैं light और dark ठीके तो यह आपको याद रखने usable condition होती है अच्छा unusable मतलब discardable condition कौन सी होती है तो discardable discardable जो condition होती है अगर मैं उसकी बात करता हूँ तो याद रखेगा अगर मालो आपका जो inner circle जो होता है ये inner circle आपका कैसा है dark है अर भाई अंदर वाला dark है तो इसको हम discard कर देंगे अगर हमारा जो outer circle है क्या है हमारा अगर outer circle जो है वो हमारा क्या है light है तो उस conditions में भी discardable है औ और अगर बहुत equal हो जाते हैं मैंने कहा कि अगर दोनू circle जो है वो आपके क्या हो जाते हैं मेच हो जाते हैं या equal हो जाते हैं तो इसे हम क्या करते हैं सर डिसकार्ड करते हैं मतलब equal हो जाते हैं तो ये तीन condition है जहांपे हम इसे discard करते हैं तो ये आपका VVM का एक चोटा सा नया concept है, I hope आपको ये concept पसंद आ रहे होंगे, इस concept को morning सुबे 6 बिजे जो होता है daily इसको देखा करो, daily इसके norms बनाया करो, और इसको share करिया करो अपने दोस्तों के साथ में और channel के उपन नए है तो channel को subscribe करना, class को like करना, class को share करना, thank you so much